दोस्तों क्या आपने कभी किसी जानरों को पेंटिंग करते देखा या सुना है शायद नहीं मगर आज हम आपको एक ऐसे सुवर के बारे में बताने जा रहा है जो गजब की पेंटिंग करती है इस सुवर को लोग पीक कासो नाम से जानते हैं आउत अफ्रिका के फ्रेंच वैली में रने वाली जो आने लेप्शन और उसकी पीक कासो काफी फेमस हो चुकी है जो आने ने पीक कासो को पांच साल पहले साल 2016 में केप ताउन के एक स्लाटर हाउस से बचाया था जहां उसे काटने के लिए ले जाये जा रहा पिछले पांच साल के वक्त में उसने 400 से ज्यादे पेंटिंग बनाई है लोग सुवर की पेंटिंग को इतना पसंद करते हैं कि उसे अच्छे खासे दाम में खरीद लेते हैं पेंटिंग से कमाया गया पैसा फार्म के दूसरे जानुव को पालने में खर्च होता है झालने में खर्च होता है